हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और आज मैं बिहार से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आई हूँ। जी हाँ, ये हैं जीके के क्वेश्चन और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और बिहार में जो टीचर्स की वैकेंसी निकली है उसके लिए तो ये बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है। इससे आपको एग्जाम में ज़रूर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर हिंदी से रिलेटेड आपको वीडियोस देखनी है तो हिंदी की वीडियो भी चैनल पर अपलोडेड है। आप हिंदी वाली प्लेलिस्ट में जाके देखेंगे जब चैनल पर तो आपको बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगी। और हिंदी का जो बिहार का अर्हता वाला पेपर आएगा, हिंदी और इंग्लिश के जिसमें क्वेश्चन आएंगे, तो इसमें आपका काफ़ी कुछ क्लियर हो जाएगा। तो जीके के क्वेश्चन में देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन कौन सा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से वीडियो को दोस्तों देखिएगा। तो ये देखिए पहला क्वेश्चन है, बिहार और उड़ीसा को बंगाल से कब अलग किया गया? तो ये आपको सबको पता है कि पहले बिहार, उड़ीसा और बंगाल तीनों एक ही थे, ठीक है, तीनों एक ही थे। कब? अंग्रेजों के ज़माने में। उसके बाद इसको अलग किया गया। तो 1912 में जब इसी को अलग किया गया था, तो इस चीज़ को याद रखिएगा, बिहार और उड़ीसा को बंगाल से जो है 1912 में अलग किया गया था। तो यहाँ पर ये पूरा लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, जनसंख्या घनत्व के आधार पर बिहार का भारत में कौन सा स्थान है? जनसंख्या घनत्व के आधार पर पूछा जा रहा है, यानी कि जो एरिया हो उसमें कितनी पॉपुलेशन रह रही है, कितना घनत्व है उसके हिसाब से, ठीक है। कहीं पर क्या होता है, एक, एक मीटर में मान लीजिए दो चीज़ें हैं, कहीं पर एक मीटर में दस चीज़ें रखी हैं, तो घनत्व बढ़ गया। तो इस तरह से ये यहाँ पर क्वेश्चन है। तो इसमें जो है इसका तीसरा स्थान है। ये देखिए आंसर आ गया पूरा, तीसरा स्थान है जनसंख्या घनत्व के आधार पर बिहार का दिल्ली और चंडीगढ़ के बाद, दिल्ली नंबर एक पर, चंडीगढ़ नंबर दो पर, बिहार तीसरे नंबर पर है। बिहार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कैमूर की जो पहाड़ी क्षेत्र है वहाँ पर बिहार की सबसे ऊंची चोटी है। अगला है देखिए कैमूर पहाड़ियाँ, विंध्य पर्वत श्रेणी का पूर्वी हिस्सा जो बिहार में सासाराम तक लगभग चार सौ तिरासी किलोमीटर से भी अधिक फैला हुआ है, कैमूर की जो पहाड़ियाँ हैं। तो ये से विंध्य पर्वत श्रेणी थोड़ी सी यूपी में भी आती है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर क्वेश्चन है। अगला है यूनानी राजदूत मेगस्थनीज किसके दरबार में रहता था? तो ये जो है चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में रहता था मेगस्थनीज। और ये इसने जो था देखिए लिखा, ये मेगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में रहता था। इसने कौन सी बुक लिखी थी? इंडिया नामक, इंडिका, इंडिया नहीं, इंडिका नामक पुस्तक लिखी थी और यूनानी राजदूत था, इसको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, किस ईरानी यात्री ने 1619 में बिहार की यात्रा की थी? तो वो थे मोहम्मद सादिक। मोहम्मद सादिक थे, ईरानी थे ये, इन्होंने 1619 में बिहार की यात्रा की थी। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है और ये एग्जाम में आने की पूरी संभावना है, क्योंकि बच्चे इस टाइप के क्वेश्चन से थोड़ा बचते हैं। किस एक्ट के द्वारा बिहार परिषद को समाप्त कर प्रांतीय सभा, परिषद समाप्त हो गई, प्रांतीय सभा का गठन हुआ था, तो वो है रेगुलेटिंग एक्ट 1773। हिस्ट्री में इसको पढ़िएगा, काफ़ी इसमें डिटेल में दिया हुआ है हिस्ट्री की बुक में, कोई भी बुक अच्छी ले लीजिएगा उसमें दिया हुआ है। और वैसे बुक का पूरा मैं बता दूंगी कि कौन-कौन सी बुक इंपॉर्टेंट है हर सब्जेक्ट के लिए।
रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के बाद बिहार परिषद को समाप्त कर दिया गया था और प्रांतीय सभा का गठन किया गया था। ये अंग्रेजों की बात है, अंग्रेजों ने किया था उस समय। बिहार में होम रूल लीग की स्थापना 1916 में कहाँ पर हुई थी? तो ये जो है पटना में हुई थी। कहाँ हुई थी दोस्तों? पटना में हुई थी। होम रूल लीग की स्थापना किसने की थी? क्वेश्चन मार्क है, ये आप बताइएगा, ठीक है। इसमें कौन कौन जुड़े हुए थे। 1922 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गया अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो इसकी अध्यक्षता सी आर दास ने की थी और ये 1922 में हुआ था अधिवेशन, ठीक है। और इसका हर साल इसका अधिवेशन ठंड में दिसंबर के टाइम में होता था, ठीक है। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? क्वेश्चन आप बताइएगा। इस तरह से क्वेश्चन आप बताएंगे, अगर ढूंढेंगे तो आपके और भी क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे। फॉरवर्ड ब्लॉक की बिहार शाखा की स्थापना कब हुई? तो 1940 में हुई थी इसकी स्थापना। एक प्रशासक के रूप में उनकी क्षमता के कारण किस मुख्यमंत्री को धोती कुर्ता से आईएएस कहा गया? तो ये जो हैं वो थे चंद्रशेखर सिंह को कहा गया। एक प्रशासक के रूप में मुख्यमंत्री चंद्रशेखर सिंह को धोती कुर्ता से आईएएस कहा गया था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा। बिहार में सोमेश्वर की पहाड़ी कहाँ पर है? तो सोमेश्वर की पहाड़ी है पश्चिमी चंपारण में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा निर्माणाधीन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट और स्थान जोड़ी इनकी गलत है? ठीक है, देवा देलाबाग परियोजना देहरी रोहतास, जयनगर स्मॉल स्केल परियोजना रफीगंज औरंगाबाद, तेजपुरा स्मॉल स्केल परियोजना ओरवा ओवरा औरंगाबाद और अगनूर परियोजना कलेर जहानाबाद। तो इसका जो उत्तर है वो है जयनगर स्मॉल स्केल परियोजना रफीगंज औरंगाबाद, ये गलत है, ठीक है, ये नहीं है। अगला है, बिहार के दक्षिणी गंगा के मैदानों में किस प्रकार की मिट्टी नहीं पाई जाती? नहीं पाई जाती तो जो है नई जलोढ़ मिट्टी नहीं पाई जाती बिहार की दक्षिणी गंगा के मैदानी क्षेत्रों में। अगला है, बिहार के किन जिलों के क्षेत्रों को करेल कैवाल मिट्टी का क्षेत्र कहा जाता है? इंपॉर्टेंट है, कृषि से रिलेटेड क्वेश्चन इसमें आ सकता है। करेल कैवाल मिट्टी तो यह शाहबाद, गया, पटना और मुंगेर में पाई जाती है मिट्टी, ठीक है। अगला है पूरा यहाँ पर बिहार के किन जिलों में चीनी मिट्टी पाई जाती है? चीनी मिट्टी तो ये जो है वो भागलपुर, मुंगेर और वैशाली में चीनी मिट्टी पाई जाती है बिहार में। बिहार के में सिगरेट की एकमात्र फैक्ट्री कहाँ पर है? तो सिगरेट की एकमात्र फैक्ट्री मुंगेर में है बिहार में, ठीक है। अगर जो मुंगेर में बच्चे रहते होंगे उन्हें पता होगी। बिहार राज्य ऊर्जा परिषद की स्थापना कब हुई थी? तो बिहार राज्य ऊर्जा परिषद की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। अगला है, बिहार में जल प्रबंधन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? तो ये जो है वो सब्जपुरा पटना में स्थित है जल प्रबंधन अनुसंधान केंद्र। अगला है, गौतम बुद्ध वन्यजीव अभ्यारण्य कब तैयार हुआ? तो ये जो है वो उन्नीस सौ छिहत्तर में तैयार हुआ था।
अगला क्वेश्चन है, ये पूरा यही लिखा है, इसके बारे में डिटेल भी दी है। ये जो है पूर्वी मध्य भारत में, बिहार में गया जिले में और झारखंड के कोडरमा जिले में है। बिहार और झारखंड दोनों पर, झारखंड बिहार से ही तो अलग हुआ। इसका क्षेत्रफल जो है दो सौ उनसठ वर्ग किलोमीटर है। कुशेश्वर पक्षी अभ्यारण्य किस जिले में पूछ रहे हैं ये, तो ये दरभंगा में है, ठीक है, दरभंगा लिखा है। फिर है गोंड जनजाति की भाषा क्या है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो गोंड जनजाति की भाषा जो है वो मुंडारी है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद कर लीजिएगा। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।